Hello guys, welcome back to my channel. तो गाइस आज की वीडियो में मैं यहाँ पे ये पुरानी bangles को यूज़ करके इनको न्यू बनाने वाली हूँ। तो यहाँ मैंने अपनी मॉम की ये पुरानी bangles ले ली हैं, पुरानी चूड़ियाँ। तो फिर इनके ऊपर मैं गाइस ग्लू लगा रही हूँ और इनको साथ में जॉइन कर दूँगी। तो यहाँ मैं थ्री bangles को जॉइन करूँगी साथ में, तो जैसे कि वीडियो में शो हो रहा है। एंड गाइज इन थ्री को एक साथ जोड़ने के बाद यहाँ मैंने लिया है ये क्लॉथ। तो मैंने यहाँ पे ये वाइट कलर का फैब्रिक लिया है, आपको कोई भी कलर ले सकते हैं आप अपने अकॉर्डिंग। एंड गाइज उसके बाद इसे bangles पे लगाएंगे और bangles को अच्छी तरह इन क्लॉथ से कवर कर देंगे। एंड गाइज आप चाहें तो आप यहाँ पे रिबन या फिर वूल का भी यूज़ कर सकते हैं, पर यहाँ मैंने फैब्रिक का यूज़ किया है। एंड गाइज उसके बाद मैं यहाँ पे इसको लगाने के लिए मैं यहाँ पे फैब्रिक ग्लू का ही यूज़ कर रही हूँ। एंड गाइज अच्छी तरह से इसको ऊपर इसको राउंड राउंड करके हमें इन बैंगल को कवर कर देना है। तो गाइज इनको अच्छी तरह से कवर कर दिया है मैंने, तो ये कुछ इस तरह से लग रहा है। अब इसको डेकोरेट करने के लिए यहाँ मैं वाटर ड्रॉप शेप के स्टोन्स ले रही हूँ। तो गाइज इन स्टोन का यूज़ मैंने साइड मांग टीका और नेकलेस में भी किया था। तो यहाँ पे मैं इसमें ग्लू लगा रही हूँ। एंड गाइज इसको वन बाय वन इस तरह से लगाएंगे, एक एक ऊपर के साइड और एक नीचे के साइड इस तरह से इसको लगाएंगे, इसके शेप को इस तरह से रख के। एंड गाइज आप चाहें तो आप यहाँ पे राउंड वाले स्टोन्स का भी यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज ये मैंने पूरी bangles पे इस तरह से इनको लगा दिया। फिर उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ जरकन वाले स्टोन। तो यहाँ पे जो भी हमने स्टोन लगाए थे उसमें जो भी बीच में यहाँ पे जगह दिख रही है तो उसके साइड में पहले मैं यहाँ पे ग्लू लगा रही हूँ। एंड फिर इसमें यहाँ पे मैं जरकन वाले स्टोन्स लगाने स्टार्ट करूँगी। तो गाइज़ ये जरकन वाले स्टोन्स मैं लगा रही हूँ और आप चाहें तो जरकन वाले स्टोन को स्किप करके आप यहाँ पे स्टोन चेन का भी यूज़ कर सकते हैं। एंड गाइज़ ऐसे ही ये पूरे bangles में लगानी है और ऐसे ही दूसरी साइड भी हमें ये जरकन को लगा देना है। तो गाइज़ आप देख सकते हैं, तो ऐसे ही पूरे में मैं लगा लूँगी और ये पूरे में लगाने के बाद इसका फाइनल लुक ये है। और ऐसे ही मैंने फोर्थ बैंगल रेडी कर ली है और आप चाहें तो इसमें बीच में नॉर्मल bangles भी लगा के इसको वेयर कर सकते हैं। एंड गाइज़ ये कैसे लगा आपको कमेंट करके बताना और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए bye, thank you for watching.